नमस्कार, स्वागत है आपके अपने चैनल Niraj Tech Show में। आज अनबॉक्स रिव्यू और डेमो वाटर टेस्ट करेंगे Pebble Cosmos Prime Bluetooth calling smart watch का, जिसके फीचर फंक्शंस और डिटेल्स इस स्मार्ट वॉच के बॉक्स पर देखने को मिल जाते हैं। जैसे 1.9 इंच का display, Bluetooth calling feature, heart rate monitoring, SpO2 monitoring, step pedometer, sports mode, alarm और notification, female health tracking, wireless charging, sleep monitoring, zen mode और वॉइस कमांड देखने को मिल जाता है। इस पर सात हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपया एम आर पी दिया हुआ है, लेकिन 50% डिस्काउंट के साथ मैंने इसे लॉन्चिंग प्राइस में परचेज किया है, जिसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं करंट प्राइस के लिए। वाटर प्रोटेक्शन लेवल इसमें I P sixty seven दी गई है, जबकि I P sixty eight रहता तो बेटर रहता। वजन लगभग 57 ग्राम है। एंड्रॉयड और आईओएस दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम वाले डिवाइस पे ये वर्क करेगा। सबसे बड़ी बात, इसमें वन ईयर की रिप्लेसमेंट गारंटी दी गई है, जबकि दूसरी कंपनियां सिर्फ वन ईयर की वारंटी देती है। और इसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ, this is not for medical grade device, please consult the doctor for the medical issues. तो ये मेडिकल डिवाइस नहीं है। अनबॉक्स करने पर स्मार्ट वॉच के साथ साथ USB wireless charger, user manual, online warranty claim करने हेतु वेलकम कार्ड देखने को मिल जाता है। इसके सिंगल साइड बटन को more than three second press and hold करके हम स्मार्ट वॉच को स्टार्ट यानी ऑन कर सकते हैं, लेकिन उसे ऑन करने के पूर्व बैटरी को चार्ज में लगाना जरूरी है, क्योंकि ये डिस्चार्ज हालत में ही रहता है। मेटल ग्लास और प्लास्टिक मटेरियल कॉम्बिनेशन से इस स्मार्ट वॉच को बनाया गया है, जिसके बैक साइड में सभी सेंसर्स लगे हुए हैं। राइट साइड में माइक होल तथा लेफ्ट साइड में स्पीकर होल देखने को मिल जाता है। ब्लू, गोल्ड, ब्लैक, ग्रीन ये चार डिफरेंट कलर में आता है, जिसमें ब्लू वाला वेरिएंट जो आपके सामने दिख रहा है ये मैग्नेटिक सिलिकॉन स्ट्रैप के साथ आता है। बाकी तीनों वेरिएंट आपको नॉर्मल सिलिकॉन स्ट्रैप के साथ आएगा, लेकिन आप इन चारों को इससे अलग करके यानी इसको रिमूव करके अपने आवश्यकता के अनुसार से अपने कलर चॉइस के हिसाब से आप इसको चेंज कर सकते हैं। इसके साइड बटन को एज ए रोटरी क्रॉन के रूप में यूज कर सकते हैं। और इसके डिस्प्ले की बात करें तो 1.9 इंच का कर्व टीएफटी डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, जो 600 निट्स ब्राइटनेस के साथ आता है। और कंपनी का दावा है कि ये bezel less edge to edge finishing वाला स्मार्ट वॉच है और कंपनी का दावा ये कहाँ तक सही है इसकी पुष्टि वीडियो के अंत में हम करेंगे। इस स्मार्ट वॉच के सभी फीचर और फंक्शंस को प्रॉपरली यूज करने के लिए mobile app Wear Pro app को डाउनलोड करने होते हैं, जो गूगल के प्ले स्टोर या एप्पल के ऐप स्टोर में मिल जाते हैं, या बॉक्स में मौजूद क्यूआर कोड को भी स्कैन करके इस वेयर प्रो ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। इस दरमियान मोबाइल के ब्लूटूथ और जीपीएस को ऑन रखेंगे तथा आवश्यक नोटिफिकेशन या परमिशन को हम डिवाइस में अलाउ करेंगे ताकि आसानी से एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो पाए। और ये बहुत हद तक डा फिट ऐप की तरह है, जो फायर बोल्ट और एम्ब्रेन के डिवाइस के साथ कनेक्ट करने में यूज होता है। इसके डिवाइस सेक्शन में जाने पर watch face, find watch, take photo, raise to wake, incoming call, SMS, notification, contacts, Bluetooth call, mic, QR code और बहुत सारे फीचर फंक्शंस दिए गए हैं। इसके बाद फिर इसको स्मार्ट वॉच को हम पेयर करेंगे अपने इस ऐप से। इसके लिए ब्लूटूथ और जीपीएस ऑन होने चाहिए, तभी ये सर्चिंग में आएगा और सर्च होने के बाद ये कनेक्ट हो पाएगा। इसका दो है, बॉन्डिंग फ्रॉम डिवाइस और bonding from QR code. तो जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाया गया है, इसको फॉलो करके आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं दो माध्यम में से किसी एक माध्यम के द्वारा। इस स्मार्ट वॉच में six watch face pre inbuilt है। इसके अलावा hundred plus cloud watch face आपको मोबाइल वेयर प्रो ऐप द्वारा भी चेंज किया जा सकता है और उसे कस्टमाइज भी किया जा सकता है। यानी आप अपने गैलरी के फ़ोटो को या सेल्फी के फ़ोटो को भी इस वॉच फेस में कस्टमाइज करके लगा सकते हैं। मोबाइल एप्लीकेशन में मौजूद फाइंड वॉच द्वारा हम स्मार्टफोन से स्मार्ट वॉच को ढूंढ सकते हैं। टेक फोटो द्वारा हम एज ए रिमोट के रूप में स्मार्ट वॉच से स्मार्टफोन के फ़ोटो को क्लिक कर सकते हैं। टिल्ट टू वेक या राइज टू वेक एक ही होता है, इसे हम राइज टू वेक को इनेबल और डिसेबल कर सकते हैं, अच्छा काम करता है इसमें। इनकमिंग कॉल को इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। एसएमएस अलर्ट को हम इनेबल और डिसेबल कर सकते हैं। ऐप नोटिफिकेशन जो आवश्यक हो उसे हम इनेबल या डिसेबल करेंगे, क्योंकि ज़्यादा नोटिफिकेशन तो मिल जाएगा लेकिन उससे बैटरी कंजम्पशन ज़्यादा होगा, तो जो आवश्यक हो उसे इनेबल करेंगे। हार्ट रेट मॉनिटरिंग को हम एक कस्टमाइज टाइम सेट कर सकते हैं कि किस टाइम से किस टाइम के बीच में हमारा हार्ट रेट का रीडिंग लिया जाए। कॉन्टैक्ट्स द्वारा हम स्मार्टफोन के ऐप द्वारा मैक्सिमम 200 कॉन्टैक्ट्स को स्मार्टफोन से स्मार्ट वॉच में सिंक कर सकते हैं और इसको यूज कर सकते हैं एज ए ब्लूटूथ कॉलिंग के रूप में। लेकिन इसके लिए प्राइम ऑडियो का जो नंबर है उसे डायरेक्ट ब्लूटूथ से पेयर करना होगा, यानी ये अलग से पेयर करना होगा आपको, तभी आप ब्लूटूथ कॉलिंग फीचर का यूज कर सकते हैं। इनको ऊपर से नीचे स्वैप करने पर क्विक कंट्रोल सेंटर देखने को मिल जाता है, जिसमें सबसे ऊपर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का स्टेटस, टाइम, बैटरी का level, music control, brightness on off, speaker, water drain, torch, power saving mode, GPS, SOS और अलार्म देखने को मिल जाता है। स्क्रीन को लेफ्ट से राइट की तरफ स्वैप करने पर स्प्लिट विंडो देखने को मिल जाता है, जिसमें करेंट टाइम डेट के अलावे message box, Bluetooth calling enable disable करने का ऑप्शन, मेनू और रिसेंट लास्ट यूज मेनू देखने को मिल जाता है। स्क्रीन को नीचे से ऊपर स्वैप करने पर मेन मेनू देखने को मिल जाता है, जो अलग-अलग कुल ग्यारह व्यू स्टाइल में दी गई है। इसके मेनू लिस्ट नेम कुछ क्रमशः कुछ इस प्रकार से हैं: phone, message, contacts, call record, fitness data, sports, heart rate, S P O two, blood pressure, music, sleep monitoring, stop watch, weather, my Q R code, G P S, जो कि सिर्फ नाम मात्र का ही जीपीएस दी गई है, time setting, voice command, alarm, flash light, calculator और find my phone, zen mode, massager. जी हाँ, इसमें मसाजर दिया गया है जो कि सिर्फ वाइब्रेट होता है। मतलब कुछ भी जो भी अपना नंबर पूरा करने के लिए और नंबर बढ़ाने के लिए कुछ भी इसमें डाल देते हैं। कंपनी वाले पता नहीं किसको फुद्दू बना रहे हैं। वॉइस असिस्टेंट इसमें फीचर दी गई है जो ऑफ स्क्रीन पे भी टैप करने पर ये एक्टिव हो जाता है, जबकि दूसरे इस लेवल के स्मार्ट वॉच में ये फीचर नहीं है, उनके मेनू ऑप्शन में जाकर उनको टैप करने होते हैं। तो ये अच्छा है, आप इसका लुत्फ़ उठा सकते हैं। कैलकुलेटर वाला फीचर भी इसमें अवेलेबल है, आप कैलकुलेटर का भी लुत्फ़ उठा सकते हैं। साउंड और वाइब्रेशन सेटिंग द्वारा आप मोबाइल के वाइब्रेशन लेवल को सेट कर सकते हैं, कम या ज़्यादा जो आप चाहें। और वॉच रिंग और म्यूट दो मोड इसमें दी गई है। वॉच के रिंग वॉच में रिंग पाना चाहते हैं तो वो भी इसमें आप सेट कर सकते हैं और म्यूट वाला मोड भी इसमें दी गई है। पासवर्ड प्रोटेक्शन वाला सेटिंग भी इसमें दी गई है। पासवर्ड प्रोटेक्शन आप इस स्मार्ट वॉच में सेट कर सकते हैं और अपने स्मार्ट वॉच को पर्सनल प्रोटेक्शन दे सकते हैं। हेल्थ और स्पोर्ट्स की बात करें तो लगभग एवरेज रीडिंग देखने को मिल जाता है और इसका कंपेयर हमने Amazfit T Rex two sports watch से किया और कंपेयर में हार्ट रेट की रीडिंग संतोषजनक मिली और एस पी ओ टू की रीडिंग भी ठीक ठाक ही कहेंगे, जबकि ब्लड प्रेशर की रीडिंग एज यूजुअल गलत ही था, तो ये रिलायबल नहीं है। साथ ही अगर स्पोर्ट्स की बात करें तो काम चलाओ स्पोर्ट्स मोड इसमें दी गई है और इसमें मैंने वॉकिंग वर्कआउट को चुना और मैंने इसका कंपेयर भी T Rex two smart watch से ही किया। और एक्चुअल फुट स्टेप मैंने 150 फुट स्टेप लिए थे, जिसे टी रेक्स टू ने 148 स्टेप बताया, जबकि Pebble Cosmos Prime ने 128 स्टेप काउंट किया, जो लगभग 22 स्टेप कम है। तो मेरे नज़र में ये सही नहीं है और इसे भी संतोषजनक रीडिंग नहीं मानेंगे। और बाकी तो आप खुद ही समझदार हैं। और इसकी सेंसर की बात करें तो हवा में ये रीडिंग देता है, जैसा कि आपको सामने दिख रहा है, जबकि ये टेबल पर रीडिंग नहीं देता है। तो ये आप खुद ही तय कर लें कि ये एक्सेप्टेबल है कि नॉन एक्सेप्टेबल है। इस वॉच को I P sixty seven rating दी गई है, जो इंटरनेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स कमीशन द्वारा इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस के उसके सॉलिड तथा लिक्विड प्रोटेक्शन लेवल के मेजरमेंट पर दी जाती है, जो एक मानक मापदंड पर आधारित होता है, जिसके तहत डिवाइस को अधिकतम एक मीटर की गहराई में अधिकतम 20 मिनट तक यूज किया जा सकता है। अर्थात यह डिवाइस बारिश में यूज किया जा सकता है, लेकिन स्विमिंग के लिए सूटेबल नहीं है। यहाँ पे ये I P sixty seven की जगह सिक्सटी एट रहता तो बेटर रहता, क्योंकि ज़्यादातर जो स्मार्ट वॉच अभी आ रहे हैं वो सिक्सटी एट होते हैं। ये वाटर टेस्ट डेमो वीडियो सिर्फ आपके साथ जानकारी शेयर करने के लिए है, कृपया आप इसे ट्राई ना करें। और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इस तरह के वीडियो हम लाते रहते हैं। यदि किसी कारणवश इसके स्पीकर ग्रिल में पानी प्रवेश कर जाता है तो क्विक कंट्रोल सेंटर में मौजूद वाटर डिस्चार्ज ऑप्शन को यूज करके और स्मार्ट वॉच के स्पीकर ग्रिल को नीचे की तरफ सेक करके हम इसमें मौजूद पानी के अंश को बाहर निकाल सकते हैं, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। ब्लूटूथ कॉलिंग फीचर इस स्मार्ट वॉच का बहुत अच्छा है और इसको तीन दिनों से हम यूज कर रहे हैं तो कहीं भी कोई इशू देखने को नहीं मिला। और सामने वाले ने भी बताया कि इसका साउंड अच्छा आ रहा है क्योंकि इसका माइक्रोफोन अच्छा है और स्पीकर का साउंड भी अच्छा है, क्योंकि आप इंडोर आउटडोर कहीं भी यूज करते हैं, मैंने भी यूज किया तो कहीं कोई इशू देखने को नहीं मिला। लेकिन इसमें इशू आता है फाइनल इसके प्राइसिंग को लेकर, क्योंकि जिस प्राइस में ये लॉन्च हुआ है या जिस प्राइस में अभी ये मिल रहा है तो इस प्राइस में आपको एमोलेड स्क्रीन वाला स्मार्ट वॉच मिल जाएगा और I P sixty seven की जगह I P sixty eight वाला स्मार्ट वॉच मिल जाएगा। तो इसको इस प्राइस में लेना सही नहीं है। आप लेना भी चाहते हैं तो फ्यूचर में अगर अंडर थ्री थाउजेंड मिलता है तो आप उसको परचेज कर सकते हैं। बाकी इससे बेटर आपको fit short crystal smart watch है, जो कि इससे कम रेट में है और बढ़िया है, और आप इसको परचेज ना करें। और परचेज करना भी हो तो कम से कम इस स्ट्रेप वाले, मतलब मैग्नेटिक स्ट्रेप वाले स्मार्ट वॉच को परचेज नहीं करें, क्योंकि ये मैग्नेटिक सिर्फ फैंसी है और सिर्फ देखने में अच्छा लगता है। बाकी आप अगर इसको यूज करते हैं तो ये धीरे धीरे लूज होकर ड्रॉप हो जाता है। यानी हम जब वॉलीबॉल खेल रहे थे तो ये दो बार गिर चुका था मेरे हाथों से, तो ये सही नहीं है। और क्राउड में भी अगर आप जाते हैं, ट्रेन वगैरह में सफ़र करते हैं, तो वहाँ भी इससे गिरने का संभावना ज़्यादा है, तो ये रिस्की है। तो इस स्टेप को लेने के बजाय आप जो नॉर्मल स्ट्रेप वाला है उसको परचेज करें, वो बेटर रहेगा। और कंपनी इसमें bezel less edge to edge bezel less design बोल रही है, तो वो एक मार्केटिंग फंडा है, ऐसा कुछ है नहीं। बेजल तो है, कम है लेकिन है, तो बेजल के पीछे मत जाइए और अच्छे जो स्मार्ट वॉच है उसको परचेज कीजिए और पैसे बच सकते हैं तो उसको बचाइए। वही हम बोलेंगे कि इसका लिंक या अदर स्मार्ट वॉच का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहां से परचेज करेंगे तो चैनल को भी सपोर्ट हो जाएगा। और कोई कन्फ्यूजन हो तो आप हमको कमेंट से पूछ सकते हैं, हम वहाँ पे यथाशीघ्र जवाब देने का कोशिश करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।